स्वागत आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Digvijaya Singh, जो एक कांग्रेस के एक नेता हैं। उन्होंने एक बयान दिया है 370 आर्टिकल को लेकर। उन्होंने कहा है कि अगर वो पावर में आएंगे, यानी कांग्रेस जो है अगर वो पावर में आती है तो क्या करेंगे कि वो 370 आर्टिकल को फिर से वापस लागू करने के बारे में वो सोचेंगे। तो ऐसा उन्होंने बयान दिया। चलो इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। इसको लेकर काफ़ी सारों ने अपनी अपनी रिएक्शन दिए हैं इसके ऊपर। एक क्लब हाउस चैट चल रही थी, अभी उसके बारे में बात करेंगे कि क्या है क्लब हाउस चैट। और यहाँ पर एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ने सवाल पूछे और उसके ऊपर Digvijaya Singh ने कहा कि हम जो हैं लागू कर सकते हैं या फिर इसके ऊपर विचार करेंगे। तो इसके ऊपर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि भैया हम आपके बहुत शुक्र मतलब आभारी हैं, आभारी हूं कि आपने हमारे लोगों की भावनाओं को समझा। उम्मीद है, मतलब कि ये चीज़ समझ नहीं आ रही कि कौन सी भावनाएं हैं यार। मतलब देश में रहते हुए वो एक देश में है, जम्मू-कश्मीर कोई अलग थोड़ना है। जो ये कह रहे हैं कि वो भावनाओं को नहीं समझे हैं जब उसको हटाया गया था, तो इसमें कौन सी भावनाएं आती हैं ये चीज़ मुझे समझ नहीं आ रही। जो अब Digvijaya Singh जी उन भावनाओं को समझ गए। यहाँ पर जो जो पहले कभी कांग्रेस में हुआ करते थे, अब जो बीजेपी में चले गए हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, इन्होंने कांग्रेस के ऊपर वार करते हुए या फिर पलटवार करते हुए कहा है कि मुझे आश्चर्य नहीं है कि इस चीज़ के अंदर जो ये अब्दुल्ला ने ये बात बोली है, फारूक अब्दुल्ला ने बात बोली है कि हम इनकी जो इन्होंने कहा है हम उनके आभारी हैं। और इन्होंने कांग्रेस के ऊपर हमला करते हुए कहा है कि कांग्रेस आज भी पाकिस्तान का पक्ष लेने से नहीं चूकती है। वो इन सब चीज़ों को लेकर कोई आश्चर्य नहीं है क्योंकि वो जानते हैं कि कांग्रेस करती आई है इस चीज़ के बारे में। देखो ये मेरे कोई शब्द नहीं है, ये इनके शब्द हैं। ओके, ये क्लब हाउस चैट है। यहाँ पर आप देखिए ये शहजाब शहजाब जिलानी है, इनसे बात हो रही थी दिग्विजय की। इन्होंने मतलब एक तरीके से यहाँ पे बहुत सारे मीडिया पर्सन बैठे हुए थे और भी कंट्रीज के यहाँ पर मीडिया पर्सन बैठे हुए थे। तो इन्होंने पूछा था, इन्होंने पूछा, एक मिनट, एक क्लब हाउस ऑडियो में, क्लब हाउस चैट का एक ऑडियो जो है वो सोशल मीडिया पे नहीं, Twitter के ऊपर ये बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, जहाँ पर आर्टिकल आर्टिकल 300, आर्टिकल 370, अरे यार 370 करके ये एक हैशटैग जो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है Twitter के ऊपर। तो यहाँ पर ये बात बोली जा रही है कि ये एक ऑडियो वहाँ से लीक हुआ है, खैर मैं यहाँ पर लेकर नहीं आया हूँ। तो उस ऑडियो में कहा क्या गया, जो ये शहजाब जो हैं, शहजाब जिलानी जो इन्होंने ये बात कह रहे हैं कि भाई अगर यहाँ पर कहाँ गए ये रहे, पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ने इनसे पूछा कि अगर जो प्रधानमंत्री हैं, कहाँ गए, अगर जो प्रधानमंत्री, भारत के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो हैं, अगर वो आने वाले चुनाव में नहीं रहते, मतलब कि और कोई दूसरा प्रधानमंत्री बनता है, तो आपकी क्या रणनीति रहेगी या कांग्रेस की क्या रणनीति रहेगी। तो इसके ऊपर Digvijaya Singh ने कहा कि हम 370 जो धारा है उसके बारे में हम सोचेंगे कि भैया हम इसको हटाएं या फिर वापस लागू करें, ये हम सोचेंगे। इसके ऊपर इन्होंने बात मतलब कि एक तरीके से ये क्लियर नहीं है कि 370 जो आर्टिकल है वो हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए, ये बात यहाँ पर Digvijaya Singh बोल रहे हैं। और इसके बाद कांग्रेस चीफ जो नेशनल कांग्रेस चीफ फारूक अब्दुल्ला ने ये बात बोली है कि भैया हम आपके शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इतनी बड़ी बात हमारे लिए बोल दी। मुझे ये चीज़ समझ नहीं आ रही वो किस बात के लिए शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि 370 आर्टिकल वो उनको चाहिए, क्या वो उनका अधिकार है? I don't know कि भैया अगर वो देश में है, वो भारत के नागरिक हैं, तो इनसे बढ़ इससे बढ़कर और बात क्या हो सकती है कि उनको एक अलग से 370 आर्टिकल लगा के अलग से वहां पर एक स्टेटहुड का दर्जा चाहिए। ओके, इसके बारे में फिर से बात कर लेते हैं। ये जो हैं शहजाब जिलानी, आप इसको देख सकते हैं Twitter प्रोफाइल के मुताबिक जो जिलानी है बीबीसी संवाददाता और जर्म, जर्मनी में रहते हैं, इन्होंने पाकिस्तान के हैं। और अब बात करें कि इनसे जब पूछा गया तो इन्होंने बताया कि धार्मिक कट्टरवाद समाज के लिए खतरनाक है, ये दिग्विजय ने कहा। जिलानी के सवालों का जवाब देते हुए दिग्विजय ने कहा था, मैं मानता हूं कि जो चीज समाज के लिए खतरनाक है वह धार्मिक कट्टरवाद, यानी धार्मिक चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो ईसाई, सिख, किसी से भी जुड़ी हो, धार्मिक कट्टरवाद नफरत नफरत की ओर ले जाता है और इसे नफरत से हिंसा होती है। और कमाल की बात यह है कि Digvijaya Singh जी जवाब किसको दे रहे हैं? पाकिस्तानी जर्नलिस्ट को, जहां पर वो खुद एक धार्मिक कंट्री है, मतलब वहां कोई सेक्युलरिज्म नहीं चल रहा, वहां पर ये सेक्युलरिज्म का ज्ञान बांट रहे हैं। उन्होंने हर समाज के धार्मिक समूह को यह समझाने की प्रत्येक व्यक्ति को अपनी परंपरा और विश्वास का पालन करने का अधिकार, जो भी इन्होंने ये बात बोली आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन्होंने कहा कि फैसले पर विचार करना होगा। क्यों करना होगा? क्योंकि कहा है कि जो 370 जो हटाया गया है वो वहां पर कोई लोगों की भावनाओं की हित उन्होंने ध्यान नहीं रखा है बीजेपी ने, ऐसा इन्होंने बोला है। यहाँ पर ये देखिए, इन्होंने कहा है कि जब 370 आर्टिकल जब हटाया गया, धारा 370 जब हटाई गई तो लोकतांत्रिक मूल्यों का पालन नहीं किया गया। लोकतांत्रिक बोले तो भैया लोगों का वहां पर उनसे पूछा नहीं गया कि भैया हटाएं कि नहीं हटाएं, उन लोगों मतलब कश्मीर में जो लोग रह रहे हैं उनसे पूछा नहीं गया कि हटाना चाहिए कि नहीं हटाना चाहिए। दूसरी बात इन्होंने बोली कि इसमें इंसानियत का तकाजा रखा गया, इंसान नहीं इंसानियत का तकाजा रखा है, मतलब भूल गए वहां पे लोग रहते हैं, ऐसा इन्होंने बोला है। और इसमें कश्मीरियत भी नहीं थी। मुझे समझ नहीं आता है कश्मीरियत का मतलब क्या है। यहाँ पर सभी को काल कोठरी में बंद कर दिया गया, यानी सभी जो कश्मीर में जितने भी लोग हैं सभी को यहाँ पे काल कोठरी में बंद कर दिया गया, ये Digvijaya Singh जी का कहना है। अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो हम इस फैसले पर विचार करेंगे धारा 370 लागू करने में। तो ये है, इसको लेकर काफी ज्यादा विवाद छिड़ गया है। पॉलिटिकल जो पार्टीज हैं इसके ऊपर अपना बयान दे रही हैं। आपको फिर से बता दूं, 2019 के अंदर 5 अगस्त 2019 को संपूर्ण भारत एक तरीके से कह सकते हैं कि जम्मू-कश्मीर में, जम्मू-कश्मीर का एक विशेष दर्जा हुआ करता था, उसको ख़त्म कर दिया गया और भारत में मिला लिया गया। जम्मू-कश्मीर को ऊपर मतलब कि ख़त्म तो कर दिया गया इस धारा 370 को, साथ ही साथ जम्मू-कश्मीर का जो राज्य का दर्जा है वो भी छीन कर उसको यूनियन टेरिटरी के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया। क्लियर है इस बात के? और वहां पर उस वक्त अमित शाह ने यह बात बोली थी कि हम 370 आर्टिकल हटा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि पीओके को हम भूल जाएंगे, पीओके भी हमारे, हमारे ही इस प्लान का मकसद मतलब कि हिस्सा है वो। तो अब पता नहीं Digvijaya Singh इसके ऊपर क्या कहेंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। तो स्टे ट्यून, अगर आप लोगों को और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो सब्सक्राइब करें इस चैनल को। Thanks for watching this video और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।